IND VS AUS तीसरा ओडीआई बहुत बड़े बड़े बदलाव हुए हैं, लेकिन लास्ट मैच में हमने कहा था कि 20 TEAM बनाओ, 40 TEAM बनाओ, जितना बनाओ सारे पे श्रेयस अय्यर होगा कैप्टन। लोग ने पिक करके नहीं लाया यार, हम लोगों ने कैप्टनसी दी। और यहाँ पर देख सकते हो इसमें तो मैंने शुभमन गिल को ड्रॉप किया, बिना शुभमन गिल के मेरे भाई यहाँ पर मिनी जीएल 25 मेंबर विन हो जाना, आप सोच सकते हो TEAM कैसी रही। तो मेरे भाई मैंने ये TEAM आप लोगों को दिया था, जहाँ तक कि वीसी भी रोंग हो गया। इनके अलावा शुभमन गिल भाई शतक प्लेयर नहीं, फिर भी हमारा TEAM परफेक्ट था। देखो रिस्क लेने से मैं नहीं डरता, इनको मैंने कैप्टनसी दी, बहुत सारे लोग पिक नहीं किए। आर अश्विन किन्हीं के TEAM पे नहीं थे। ये तीनों जो यहाँ पर देख रहे हो ना, खासकर सेन एबोट और जोश हेजलवुड, दोनों TEAM पे लोगों के नहीं थे, एक थे करीबन समी थे। समी पहले वाले मैच में मैंने लिया था और क्या गजब किया, इस बार समी को ड्रॉप किया, आपको पता है। तो लगातार बेहतर हमारा रिजल्ट जा रहा है। और मैंने वीडियो पे एक कॉम्बिनेशन बताया था, शुभमन गिल कैप्टन भाई श्रेयस अय्यर, वो वाले तो तहलका मचा दिया होगा DREAM11 पे, बहुत सारे लोग अच्छे खासे अर्न किए थे। तो इस बार उम्मीद होगी कि और भी ज़बरदस्त जाए। हर एप्लीकेशन में हम लोगों ने विन किया और सारे का मैंने TEAM दिया था। तो मेरे भाई पिछले मैच में श्रेयस अय्यर 40 के 40 TEAM या जितने बनाओ उतने में श्रेयस अय्यर दो TEAM, मैंने दो दिन पहले से उनके ऊपर बोल रहा था, वो वर्क किया। लेकिन इस मुकाबले में कौन होगा कैप्टन? भैया रिस्क लेंगे, रिस्क देखो खेला जाएगा कहाँ, राजकोट के पिच पे खेला जाएगा। वहाँ पर डोमेस्टिक में जो हुए वो किस प्रकार से हुए उनके ऊपर नज़र डालेंगे। और यहाँ का पिच जो है ना रन बनते हैं जैसे लास्ट मैच में बना। अब जो बड़ा स्कोर हो जाए नहीं संभाल पाएगा तो क्या करेगा, ऑस्ट्रेलिया वो सस्ते में नहीं पड़ रहा था क्योंकि बड़ा स्कोर था। अब देख सकते हो सेन एबोट जैसे गेंदबाजी ऑलराउंडर ने भी जम के फायदा उठाया, जोश हेजलवुड ने मारा। तो यहाँ पर बड़े प्लेयर virat kohli, Rohit Sharma की वापसी हुई है। हार्दिक पांड्या उम्मीद था कि खेलेगा, लेकिन हार्दिक पांड्या अभी भी ये बाहर है, यानी कि नहीं खेलने वाले हैं। इनके अलावा ग्लेन मैक्सवेल, मिचेल स्टार्क, बड़े-बड़े ऑस्ट्रेलिया के भी प्लेयर आए हैं, उन सब के ऊपर भी बात करेंगे। तो मेरे भाई अगर यदि आप ये तीसरे ओडीआई हमारे साथ खेलना चाहते हैं या फिर कोई अन्य domestic match, domestic playing 11 family के साथ, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल TEAM, जिस TEAM से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का TEAM, pitch report, playing 11, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार TEAM बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम पे ही तो देता हूं। अगर टेलीग्राम नहीं तो व्हाट्सअप ग्रुप भी डिस्क्रिप्शन में होगा, वहां भी ज्वाइन कर सकते हो। तो मेरे भाई ये हमारा टेलीग्राम चैनल है संतावन पॉइंट वन के, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो का टॉप कमेंट पे ही लिंक होगा, उन्हीं के सहायता से जुड़ना ताकि ओरिजिनल चैनल पे आप और बिल्कुल फ्री का फायदा उठा ले जाओ।
तो दोस्तों लगभग दोनों का प्लेइंग इलेवन यहाँ पर डिक्लेयर हो चुका है। रोहित शर्मा के साथ ईशान किशन आने वाले ओपन, शुभमन गिल को यहाँ पर रेस्ट दिया गया। आर गायकवाड़ जो एशियन गेम इंडिया का जो होने वाला है उसमें कैप्टनसी करने वाला है। इनके अलावा वन डाउन आएंगे अपना virat kohli जबरदस्त, चाहेंगे शतक से ही शुरुआत करें। श्रेयस अय्यर लास्ट मैच का हीरो, हम लोग का जबरदस्त trump card player. Lokesh Rahul, इनके अलावा सूर्या यादव, यादव का पावर आपको देखने को मिलेगा, लंबे लंबे छक्के, भाई दूध दही का नतीजा ये दिखाते हैं। रविंद्र जडेजा गजब का इनका गेंद अब टर्न हो रहा है इंडिया में, तो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है स्पिनर को, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन कब, पहले गेंदबाजी में हम लोग ड्रॉप भी किए थे पहले मुकाबले पे, दूसरे पे हम लोगों ने पिक किया, रविचंद्रन अश्विन को भी दूसरे पे पिक किया, कमाल किया। कुलदीप भैया आ चुके हैं तो भैया यहाँ पर जबरदस्त होने वाला है। कुलदीप का गेंद किस प्रकार से खेल पाएगा ऑस्ट्रेलिया, जबकि आर अश्विन और जडेजा गेंद पे दिक्कतें आ रही थी और गजब के फॉर्म में कुलदीप यादव भैया इनके बॉल पे छक्के मारने पड़ेंगे या फिर एलबीडब्ल्यू का बहुत बड़ा नतीजा रहता है। जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, एशिया कप का हीरो मोहम्मद सिराज की वापसी हो रही है। डेविड वार्नर, मिचेल मार्श, अब इन दोनों में से एक जाएगा फ्लॉप, कौन जाएगा? देखो लास्ट में जो डेविड वार्नर जो है बाएं हाथ का बल्लेबाज है, लेकिन ये दाएं हाथ से खेल रहे थे, पूरे ड्रेसिंग रूम में लोग हंस रहे थे कि भाई ये क्या करा, और इन्होंने एक स्वीप चौका मारा, वो भी देख के मजा आ गया। लेकिन उसी का नतीजा रहा कि बाएं हाथ का बल्लेबाज दाएं खेलोगे तो अश्विन कितना एक्सपीरियंस दार है, उन्होंने एलबीडब्ल्यू करार दिया और ये सोच लिया होगा कि अब नहीं खेलूंगा दाहिना। मिचेल मार्श ठीक ठाक है, साउथ अफ्रीका सीरीज में काफ़ी खराब फॉर्म था, खासकर ओडीआई में, टी ट्वेंटी में तो जम के रन बनाए। स्टीवन स्मिथ गजब का प्लेयर है, लेकिन अभी तक गजब कुछ नहीं कर पाए। मार्कस लबुशेन भी गजब का प्लेयर है और गजब के फॉर्म में साउथ अफ्रीका के खिलाफ शतक पे शतक जड़ रहे थे, लेकिन यहाँ पर अश्विन के आगे ये हर बार घुटने टेक जाते हैं। दोनों बार ये पहला बार स्टंपिंग हो गया, दूसरी बार तो इन्हें आम बॉल डाली और ये क्लीन बोल्ड हो गए। ग्लेन मैक्सवेल भैया की वापसी हो रही, क्या आक्रामक बल्लेबाजी करेगा, अब देखना दिलचस्प होगा। तो मैक्सवेल एक बढ़िया होगा, पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करेगा, स्पिन को मदद है तो करेगा, ये श्योर है, कम से कम पाँच से छः ओवर श्योर रखो। जोश इंग्लिस जोश में यहाँ पर खेलेगा, जीएल के लिए बेहतर है। कैमरून ग्रीन अगर यदि इतना नीचे खेलता है तो सिर्फ पिक करेंगे, और अगर यदि तीसरे नंबर पे लास्ट मैच की तरह खेलता तो कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस। मार्कस स्टोनिस इंपॉर्टेंट रहेगा, मेन गेंदबाज की तरह इन्हें यूज कर रहा है, हालांकि बल्लेबाजी बहुत ही नीचे आने की उम्मीद है। पैट कमिंस यहाँ पर कैप्टनसी के साथ वापसी करेंगे। मिचेल स्टार्क गजब का प्लेयर, थोड़ा सा इस मुकाबले में और भी जोश देखने को मिलेगा। एडम जंपा सेकेंड इनिंग में ज़्यादा घातक साबित होंगे, पहले इनिंग में थोड़ा कम, तो इन बातों को ध्यान रखना है।
तो मेरे भाई लास्ट मुकाबले में हम लोगों ने क्या देखा, आर गायकवाड़ को सस्ते में जो मैंने बताया कि जोश हेजलवुड एक झटका देगा, हो सके आर गायकवाड़ या फिर शुभमन गिल या फिर दोनों जा सकता है। और सेम वैसा ही हुआ। इनके बाद श्रेयस अय्यर का मैंने बताया कि लगभग सारे TEAM पे कैप्टनसी दे देना, ये गजब का खेलेगा। आने के साथ इतने ज़बरदस्त बैटिंग किया, ऐसा लग रहा था कि टी ट्वेंटी का बल्लेबाज है। और यहाँ पर शुभमन गिल काफ़ी दिक्कतें में थे, इनकी पारी के बदौलत शुभमन गिल भी पटरी पे आए और जमकर दोनों ने पिटाई की ऑस्ट्रेलिया को। राहुल आए, इन्होंने भी पहला जो छक्का जड़ा इतना ताकत से जड़ा भाई, वो छपरी जो होती है ना वहाँ पहुँचा दिया भाई। थोड़ा उतना दूर मारने से क्या ज़रूरत है, छः रन यहाँ भी मिलता है वहाँ भी, लेकिन इन्होंने पावर दिखाया, कैप्टनसी पावर। ईशान किशन यहाँ पर ओपन करते हुए नजर आएंगे और भी मज़ेदार आएगा। पावर पहले बच्चा ये टिक गया तो दोहरा शतक की उम्मीद होगी। रोहित शर्मा भी दोहरा शतक के बल्लेबाज है तो अच्छा लगेगा। और मैच भारत के राजकोट में जहाँ पर रन अच्छे खासे बनते हैं, ढाई सौ प्लस तो इजी पार होना चाहिए, इजी तीन सौ एकदम जाना चाहिए। सूर्य कुमार यादव पहले बल्लेबाजी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको थ्री डिग्री शॉट आपको देखने को मिलेंगे। रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी की अपेक्षा थोड़ा कम करना, गेंदबाजी ठीक ठाक करता है। ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजी क्या रहा, इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर और शुभमन गिल और साथ में कैमरून ग्रीन का भी शतक आया। कैमरून ग्रीन को बल्ला अगर यदि पकड़ा कर एक फोटो खींच लिया जाता गेंदबाजी छोर पे ही तो मजा आ जाता। एडम जंपा को भी ठीक ठाक अर्धशतकीय पारी लगी, सेन एबोट ने भी अर्धशतक, यानी लगभग सारे लोगों ने अर्धशतक जड़ा, लेकिन मैथ्यू शॉर्ट ने नहीं जड़ा क्योंकि इन्होंने बॉलिंग ही नहीं की। तो जमकर पिटाई पड़ी भैया, फिर से पिटाई होने वाले दोनों में धूम धड़ाका होगा दीपावली की तरह। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर इंपोर्टेंट रहेगा, ठीक ठाक बल्लेबाज है, बस थोड़ा सा इनको दिक्कत है मोहम्मद सिराज, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए खतरा है मोहम्मद सिराज, याद रखना। बाकी स्टीवन स्मिथ, मार्कस लबुशेन ने इंपोर्टेंट यहाँ से तो रहेगा। अब देखना दिलचस्प होगा भारत के गेंदबाजी में आर अश्विन, रविंद्र जडेजा ने जमकर यहाँ पर तहलका मचाया, तो ये दोनों फिर से इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन कुलदीप के आ जाने से स्पिन अटैक और भी ज़्यादा मजबूत हो गया इंडिया का, और ऑस्ट्रेलिया और भी इनके लिए सोचना पड़ेगा। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं, इंडिया के मुकाबले में रिकॉर्ड देखने की जरूरत है। शुरुआती दो मुकाबले में हम लोगों ने सब कुछ देख लिया। अब चलिए सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ मेरे भाई, कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, बहुत सारा फायदा मिलेगा। एक DREAM11 का न्यू अपडेट आया है कि DREAM11 पे आरोप लगाया गया है कि जीएसटी इतना करोड़ रुपये, चालीस हज़ार करोड़ रुपये का, तो वो वाला वीडियो ज़रूर देख लेना क्या होगा आगे। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं। इनके अलावा कुछ जानकारी भी लेना हो तो इंस्टा पे मैसेज कर देना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। इंडिया की TEAM पे देखा जाए तो इंडिया की TEAM से मैं पहला विकेट कीपर ईशान किशन को यहाँ से पिक करने वाला हूँ। रोहित शर्मा की वापसी हो रही है, आप लोग जरूर पिक कर लेना, मैं रोहित शर्मा के ऊपर लूंगा रिस्क। virat kohli को यहाँ से पिक करूंगा, क्या श्रेयस अय्यर इस मुकाबले में चलेंगे, एक बड़ा सवाल है। फिलहाल के लिए श्रेयस अय्यर को यहाँ से मैं पिक कर लेता हूँ।
बाकी रविंद्र जडेजा और यहाँ से देखा जाए मोहम्मद सिराज, मोहम्मद सिराज हमारे TEAM पे आएगा, कुलदीप भैया आएगा, ये भी ज़्यादा का एक नंबर पावर है, ज़्यादा पावर हमेशा बार बार देखने को मिलेगा सूर्या के बल्ले से और कुलदीप के गेंद से। रविंद्र जडेजा इंपॉर्टेंट रहेगा, जिस तरह से इनकी गेंद आईपीएल के बाद से घूम रही है ना, बल्लेबाज भी बन बन के घूम रहे हैं। आर अश्विन इंपॉर्टेंट कब रहेगा, कब इनको पिक करेंगे, लास्ट मैच में क्यों पिक किया वो देखेंगे हम लोग। मुकेश कुमार इंपॉर्टेंट रहेगा, खेलेगा तो गजब का इनके पास पेस है, लेकिन पिटाई बहुत ज़्यादा पड़ेगी यहाँ पर देखा जाए तो। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से देखा जाए तो यहाँ से इनके तीन सर्वश्रेष्ठ ऑलराउंडर को मैंने यहाँ पर पिक किया। डेविड वार्नर हमारे TEAM पे आएगा, मार्कस लबुशगने भैया स्टीवन स्मिथ को पिक करने का बहुत ज़्यादा इच्छा है, तो यहाँ पर डेविड वार्नर को ड्रॉप करके मैं यहाँ से स्टीवन स्मिथ को पिक करूँगा। फिलहाल के लिए देखोगे तो हमारा TEAM इस प्रकार से बन जाता है, लेकिन इसमें अभी होगा छेड़खानी। ऑस्ट्रेलिया पहले बल्लेबाजी करेगा तो इस प्रकार से, पहले गेंदबाजी करेगा तो इनका एक ऑलराउंडर हो सकता है जाएगा बाहर, और एक एक्स्ट्रा इनके गेंदबाज जो कि मिचेल स्टार्क डेथ में डालेगा उनके ऊपर हम लोग जा सकते हैं। तो इन बातों को ध्यान रखेंगे। फिलहाल के लिए अभी कैप्टन वीसी के लिए देखा जाए तो कौन बेहतर होना चाहिए, तो मेरे भाई कैप्टन वीसी के यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑप्शन है, तो मैं यहाँ से ईशान किशन को कैप्टनसी देने वाला हूँ और वीसी के लिए मैं यहाँ पर कुलदीप को यहाँ पर मैंने वीसी दिया हूँ। लेकिन हो सके वीसी मैं बल्लेबाज के ऊपर ही जाऊँ, क्योंकि पिच जो राजकोट और इंडिया के पिच होता है रन बरसते हैं। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए क्या करो, अब ये TEAM सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। कहाँ, अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो आशा करते हैं लक्ष्मी माँ बिसरी माँ ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए।